बच्चों का momos खाने से कोई भी पेरेंट्स मना नहीं करेगा, क्योंकि यहाँ बनाने वाले हम aate ke momos, जो बहुत ज़्यादा हेल्दी भी बन जाएंगे और टेस्टी तो है ही हैं। अस्सलाम वालेकुम, welcome back to my channel Faiz Ansari nisha rasoi। आपके अपने चैनल पर बहुत बहुत स्वागत है, दिल से स्वागत करती हूँ सभी टू फैमिली का। मैं हूँ निशा और आज हम बनाएंगे aate ke momos। तो गेहूं के आटे से इतनी मज़ेदार सी रेसिपी लेकर आई हूँ। आई होप आपको पसंद आए। वीडियो पसंद आ जाए तो लाइक कर देना, चैनल पे नए हैं अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया तो जल्दी से कर लेना, बेल आइकन का बटन जरूर याद से ऑन कर लेना, आने वाली नोटिफिकेशन सबसे पहले आपको मिले। सबसे पहले हम यहाँ पर पैन के अंदर पानी रख देंगे। अब यहाँ पर कम से कम डेढ़ से दो गिलास पानी डाल देंगे। आप ज़्यादा बना रहे तो ज़्यादा ऐड करें, यहाँ पे मैं आपको दो कप से बताऊँगी। थोड़ा सा डाल देंगे इसके अंदर नमक। तो यहाँ पानी के अंदर हमें एक बॉईल लेना है। जैसे पानी के अंदर हमारा एक बॉईल आ जाएगा, यानी कि एक उबाल आ जाएगा, तब हम इसके अंदर ऐड कर देंगे सोयाबीन। तो यहाँ मैं दो कप से बना रही हूँ, आप चाहे तो कम ज़्यादा अपने हिसाब से बना सकते हैं। मैं बच्चों के हिसाब से बना रही हूँ कि बच्चों को momos बहुत ज़्यादा पसंद है। तो यहाँ मैंने दो कप ले लिए हैं भर भर के सोयाबीन के, वो यहाँ पर हम इसके अंदर ऐड कर देंगे। यहाँ पर हमें इसे बॉईल नहीं करना, सिर्फ हमें पानी के अंदर एक बॉईल आ गया है, मैंने गैस को बंद कर दिया है। अब इसे छोड़ देंगे साइड में ठंडा होने के लिए। तो चलते हैं इतने नेक्स्ट स्टेप की तरफ। तो यहाँ पे हम इतने आटा लगा लेते हैं। तो यहाँ मैं गेहूं के आटे से बना रही हूँ। तो यहाँ पर भी आटा भी हमने दो ही कप लेना है। तो ये हमारा प्योर गेहूं का आटा है। तो यहाँ पर मैंने गेहूं का आटा निकाल लिया है दो कप भरकर। अब इसमें अंदर, इसके अंदर नमक डाल देंगे थोड़ा सा। तो मैं यहाँ पर नमक थोड़ा सा ले ली, वन फोर टी स्पून से भी कम है। अब एक टेबल डाल देंगे इसके अंदर कुकिंग ऑयल। आप कोई भी रेगुलर कुकिंग ऑयल ले सकते हैं। अब इसका थोड़ा सा डो लगाना है हमें, जैसे नॉर्मली घर का आटा लगाते हैं ना, बस उसे थोड़ा सा टाइट लगाना है। तो आटा एकदम से सॉफ्ट नहीं लगाना, क्योंकि यहाँ पर हम momos बना रहे हैं वो भी आटे के, तो थोड़ा सा आटा हमारे यहाँ पर टाइट लगेगा। तो इस तरह इस तरह डो तैयार कर लेंगे। अब आप सोचेंगे निशा आपकी आवाज़ कैसे हो रही, मेरी तब-, तबीयत बहुत ज़्यादा ख़राब चल रही है, लेकिन मैं फिर भी आपके लिए वीडियो लेकर आ रही हूँ। और अभी तक मेरे को कोई रिस्पॉन्स नहीं मिला यूट्यूब से, तीन साल होने वाले हैं मुझे। तो ये बातें बाद में कर लेंगे, पहले आटे को छोड़ देते हैं साइड में। अब हमारी सोयाबीन ने ले लिया है रेस्ट। तो यहाँ हमने बॉईल नहीं करी, आप देख सकते हैं, सिर्फ मैंने पानी को बॉईल करा था, उसके अंदर सोयाबीन छोड़ दी थी। तो काफ़ी ज़्यादा सॉफ्ट हो रही है, सारी स्पंची हो रही है। अब हमें इसका सारा पानी रिमूव करना है। बिल्कुल जितनी अब आपके अंदर ताकत हो ना, जितना गुस्सा हो, सारा इन सोयाबीनों पे दिखा देना, क्योंकि <laughs> सब निचड़ जाएंगी और पानी इसका तो पूरा ड्राई हो जाएगा। तो देखिए मैं पूरी ताकत के साथ इसके अंदर लगा रही हूँ, जितनी मेरे अंदर ताकत है वो सब लगा दूंगी, लेकिन तबीयत ख़राब चल रही है अभी फ़िलहाल, ताकत नहीं आ रही, लेकिन फिर भी कोशिश कर रही हूँ कि इसका सारा पानी रिमूव हो जाए। अब यहाँ मिक्सर का जार ले लेंगे और इसके अंदर इसे ग्राइंड कर लेंगे। तो बिल्कुल फाइन नहीं पीसना और एकदम से मोटा भी नहीं पीसना। देखिए इस तरह का पीस लेना है हमें।
तो बस अब हमें क्या करना है, अब इसे साइड में रख देंगे। अब आ जाते हैं गैस की तरफ। यहाँ दो से तीन टेबल डाल देंगे कुकिंग ऑयल, मैं रिफाइंड में बना रही हूँ। यहाँ पर मैंने बारीक चॉप कर लिया है वन टीस्पून गार्लिक, यानी कि यहाँ पर मैंने लहसुन ले लिया है। अगर आप लहसुन नहीं खाते तो आप इसे स्किप कर दें, प्याज भी नहीं खाते तो प्याज भी स्किप कर दें। एक मीडियम साइज़ की प्याज है जिसको मैंने इस तरह चॉप कर लिया है। हमें इसका कोई कलर नहीं चेंज करना, बस हल्का सा सोटे करेंगे तभी हम इसके अंदर ऐड कर देंगे अपनी पिसी हुई सोयाबीन जिसको हमने दरदरा पीसा है। और अब इसको चला लेंगे, सिर्फ एक मिनट चला यहाँ पकाना है हमें। अब यहाँ डाल देंगे स्वीट कॉर्न। तो इसीलिए कह रही थी मैं वीडियो को फुल वॉच कीजिए, एक भी पार्ट मिस मत कीजिएगा। अब यहाँ पर मैं ले ले लिया मटर, तो मेरे हल्के हल्के बॉईल हुए हुए स्वीट कॉर्न है और हल्के बॉईल हुए हुए हमारे मटर है, वो इसके अंदर ऐड कर देंगे। तो हरी मिर्ची ऐड कर दिया मैंने दो सौ तीन बारीक कट करके। वन टीस्पून डाल दी है मैंने चिल्ली फ्लेक्स यानी कि कुटी हुई मिर्चें। एक टीस्पून डालेंगे इसके अंदर ग्रीन चिल्ली यानी कि ग्रीन चटनी डाल दी है, हरी चटनी डाल दी है, दोनों ग्रीन चिल्ली सॉस और रेड चिल्ली सॉस दोनों ऐड कर दिया। नमक डाल देंगे हाफ टी स्पून। वैसे तो नमक आप अपने टेस्ट के हिसाब से डाल सकते हैं, कम ज़्यादा। और सोया सॉस डाल देंगे एक टीस्पून भरकर, बहुत अच्छा सा टेस्ट आएगा, इसे ज़रूर डालें। अब इन सारी चीज़ों को यहाँ पर हमें दो से तीन मिनट स्लो फ्लेम पर पका लेना है। तो गैस का फ्लेम यहाँ स्लो ही रखेंगे, हाई बिल्कुल नहीं करेंगे। और जैसे कि मैंने आपको बताया मेरी तबीयत बहुत ज़्यादा ख़राब चल रही है, फिर भी मैं आपके लिए वीडियो लेकर आ रही हूँ, लेकिन अभी अल्लाह की कोई मर्ज़ी नहीं है। यहाँ पर ही मेरा चैनल भी मोनिटाइज नहीं हुआ। तो देखिए यहाँ पर मैंने इस तरह की छोटी सी बॉल्स बना ली है। अब यहाँ पर छोटी सी बॉल्स को इस तरह बेलेंगे। अब यहाँ छोटी सी रोटी तैयार कर लेंगे, पूरी से ज़रा सी सी छोटी होगी। तो जितने बड़े बना मोमोज़ बनाना चाहते हैं उतनी बड़ी रोटी बनाएं, ज़्यादा मोटी भी नहीं है ज़्यादा पतली भी नहीं है। आप देख सकते हैं किस तरह की मैंने यहाँ पर तैयार कर ली है। अब ले लेंगे अपनी फिलिंग, जो हमने सोयाबीन की फिलिंग बनाई है वो इसके अंदर रख देंगे खूब भरकर।
और जैसे आप चाहें आप इसको वैसी शेप दे दें, क्योंकि momos तो कई तरह से बनते हैं, जैसे आपको पसंद हो। तो यहाँ मैं अभी गोल शेप दे रही हूँ, लेकिन मैं दो दो तरह से आपको बताऊँगी momos की शेप बनानी। तो यहाँ पर भी मैंने एक तरह से बना रही हूँ, यानी कि नॉर्मली जो ज़्यादातर मिलती है वो वाली शेप बना रही हूँ मैं, गोल वाली। तो बस प्लेटें इस तरह ही बनानी है आपको, जिस तरह प्लेटें बनाते हैं ना कपड़ों में चुने भरी जाती है, बिल्कुल सेम वैसी। अगर आपको उस तरह का भी नहीं आता तो आप इजीली दूसरी तरह का भी बता दूंगी मैं आपको। तो देखिए कितना प्यारी सी शेप आ चुकी है। अब इसे रख देते हैं। तो ये हमारे एक तरह का बन गया, यहाँ पर दूसरी तरह भी बना लेंगे। तो फिलिंग में खूब खूब सारी ले रही हूँ। तो देखिए शेप वही होगी, बस खाली हम आधी भरेंगे प्लेटें और आधी छोड़ देंगे। और इस तरह से ऊपर की साइड से पकड़ना है हमें, नीचे की साइड से हमारी प्लेटें ख़राब हो जाएंगी अगर हमने दबाया तो। तो यहाँ दूसरा भी बनकर हमारा इस तरह रेडी हो गया है। तो यहाँ पर सारे इसी तरह बना लेंगे। तो आधे momos मैं गोल शेप में देने वाली हूँ और आधे momos इस तरह की शेप में। तो माशाल्लाह देखिए सारे बनकर तैयार हो चुके हैं। अब चलते इसे स्टीम करने।
अब आप इसे कढ़ाई में स्टीम करें या फिर भगोने में। यहाँ पर मैं बड़े भगोने में करूँगी। तो यहाँ पर सबसे पहले क्या करेंगे, इस तरह का स्टीमर कोई भी लेंगे, लेकिन यहाँ पर मैं इडली वाला ले रही हूँ। उसके अंदर मैंने इसे ग्रीस कर लिया है। तो यहाँ पर दूसरा जब रखेंगे ना तो इसका साइड का मुँह रखेंगे, एक के ऊपर एक नहीं रखेंगे, थोड़ा सा घुमा कर इस तरह। तो उसे क्या करेंगे, पहले हम ग्रीस करेंगे ऑयल से। उससे क्या होगा, ज़रा हमारे जो मोमोज है वो चिपकेंगे बिल्कुल नहीं। वैसे तो ऑलमोस्ट नहीं चिपकेंगे, लेकिन ये फिर भी रिस्क नहीं लेना चाहती मैं। तो मैंने ऐसे स्टेप बाय स्टेप सारे मोमोज ऐसे ही तैयार कर लेंगे। फिर चलते हैं अपने भगोने की तरफ। आप इसे कढ़ाई में भी बना सकते हैं। पानी हमारा गर्म हो रहा है, मैं नीचे स्टीमर रख रखा है। अब यहाँ पर इस तरह रखते जाएंगे, लेकिन मुंह अपना ऐसे ही रखेंगे, एक इस, इस तरफ दूसरा इस तरफ। तो देखिए यहाँ पर अलग-अलग साइड से मुँह रखेंगे और कवर कर देंगे इसे 20 मिनट के लिए। 20 मिनट से पहले हम इसे खोल के बिल्कुल नहीं देखेंगे। तो 20 मिनट के बाद मैं इसे खोल के देख रही हूँ, माशाल्लाह कितना प्यारा सा कलर आया है। और aate momos के तो बच्चे एक्साइटेड हो रहे हैं इसे खाने के लिए। तो माशाल्लाह से गजब की बनने वाली है आज की रेसिपी। तो इसीलिए कहते हैं बच्चों के लिए हेल्दी भी बना दिया मैंने इसे, टेस्टी तो है ही है। तो बस अब इसे निकाल लेते हैं। मैंने मोमोज़ की चटनी भी बनाई है। अगर आपने मोमोज़ की चटनी की रेसिपीज़ नहीं देखी है तो आप मेरे चैनल पर जाकर देख सकते हैं। माशाल्लाह बहुत गज़ब की बनी थी। मैंने आपके साथ मोमोज़ की चटनी की वीडियो इससे पहले शेयर करी है, लेकिन फ़िलहाल अभी मैं मोमोज़ बना रही हूँ। अब यहाँ निकाल लेते हैं गरम गरम, इसे इंजॉय करेंगे, बच्चे खुश हो जाएंगे माशाल्लाह से। तो गज़ब के लग रहे हैं हमारे atta momos. तो ये हेल्दी भी हो गई और ये टेस्टी तो है ही है गज़ब के माशाल्लाह से। वीडियो को फुल वॉच करने के लिए बहुत बहुत शुक्रिया, thank you. और ऐसी वीडियो देखने के लिए बने रहें, जुड़े रहें, निशा को फॉलो करें। और मैं आपको बता दूं, इसे खोल कर भी दिखा दूं, तोड़ कर भी दिखा दूं, माशाल्लाह कितना गज़ब ढा रहे हैं। <laughs> देखिए ज़रा। तो मेरी बहुत ज़्यादा तबीयत ख़राब चल रही है, बहुत ही ज़्यादा। किस तरह मैंने वीडियो शूट करी है बस मैं ही जानती हूँ, इसीलिए वीडियो को फुल वॉच कर लेंगे। शुक्रिया, फिर मिलेंगे नेक्स्ट वीडियो में। अल्लाह हाफिज़, दुआ में याद रखना।